तो दोस्तों, वन टाइम पेमेंट करके आपने अनलिमिटेड खाना, अनलिमिटेड कॉलिंग, अनलिमिटेड इंटरनेट या काफ़ी चीज़ें देखी होंगी जो अनलिमिटेड मिल जाती हैं कुछ समय के लिए। लेकिन stock market में अगर बात करें तो क्या कुछ ऐसा प्रोविज़न है कि आप कुछ पैसा दे दें और उसके बाद चाहे जो मर्ज़ी सेगमेंट हो, जितनी मर्ज़ी की ट्रेड करनी हो, जितनी मर्ज़ी पैसे की हो या जितनी ज़्यादा ट्रेड्स मारें, कोई फ़र्क ना पड़े आपकी ब्रोकरेज पे, आपको ब्रोकरेज देनी ही ना पड़े। आज हम बात करेंगे सात ऐसे स्टॉक ब्रोकर्स की जो आपको प्रोवाइड करते हैं अनलिमिटेड ट्रेडिंग और देखेंगे कि एक्चुअल में ब्रोकर के साथ आपको अकाउंट खोलना चाहिए, क्या उसमें वैल्यू है या नहीं। ये सब चीज़ें क्वालिटी लेवल पे भी चेक करेंगे ताकि आप अपने हिसाब से सोच के साथ अपना ब्रोकर चूज़ कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आते हैं सीधा पॉइंट पे। सात स्टॉक ब्रोकर्स कौन से हैं, पहले से शुरुआत करते हैं जिसका नाम है सैस ऑनलाइन। अब कुछ ब्रोकर्स इस लिस्ट में अच्छे नाम के होंगे, कुछ अच्छे काम के होंगे, कुछ दोनों के होंगे। जो सैस ऑनलाइन है थोड़ा सा छोटा ब्रोकर है, करीब सोलह हज़ार एक्टिव क्लाइंट्स हैं इसके। जो इसका ब्रोकरेज प्लान है वो अलग-अलग सेगमेंट के ऊपर है। मतलब अगर आपको इक्विटी में ट्रेडिंग करना है, कमोडिटी में करना है या करेंसी में, अलग-अलग पैसे देने पड़ेंगे। मान लीजिए अगर आपको इक्विटी में करना है, चाहे इंट्राडे करना है चाहे डिलीवरी, आपको देने हैं नौ सौ निन्यानवे रुपये एक बार पर मंथ, मतलब monthly प्लान है। जैसे आप नेटफ्लिक्स या अमेज़न प्राइम पैसा देते हैं और मूवीज़ देखते हैं अनलिमिटेड, वैसे ही मोर और लेस इसमें आप थोड़ा बहुत पैसा शुरुआत में दे के महीने के अनलिमिटेड ट्रेडिंग कर पाएंगे। इसमें आप N S E cash, B S E cash, N S E future and options में भी विद इन इक्विटी प्लान पैसा लगा सकते हैं। कोई पैसे इसमें डिपॉजिट का कोई कमिटमेंट नहीं है। इसमें बीस गुना लेवरेज मिल जाएगा आपको इंट्राडे में, और अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो फाइव टाइम्स मिलेगा। अगर आप कमोडिटी एम सी एक्स में पैसा लगाते हैं तो आपको हज़ार रुपये nine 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 rupees per month अलग से देने होंगे, और उसमें भी आप जितना मर्जी ट्रेड कीजिए पर मंथ लेवल पे। करेंसी के लिए अलग प्लान है, वो है चार सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ, और इसमें आप यही ट्रेडिंग कैरी आउट कर सकते हैं इस ब्रोकर के साथ। अब ये ब्रोकर देखिए क्वालिटी लेवल पे अराउंड एवरेज आंका जा सकता है, साइज़ ऑफ ब्रोकर के लेवल पे छोटा आंका जा सकता है, लेकिन प्लान है इसके, तो आपको देखना है कि आपको किस बेसिस पे डिसीजन लेना है। दूसरा नाम इस लिस्ट में आता है बजाज फिनसर्व का। इसने काफ़ी सारे सब्सक्रिप्शन मॉडल्स ट्राई किए हैं। This one is the latest one. इसमें तीन प्लान है, फ्रीडम पैक, प्रोफेशनल पैक और बिगनर पैक। एक एक करके बात करेंगे। फ्रीडम पैक मिलता है आपको पहला साल फ्री, जी हाँ, कोई पैसा नहीं देना है, और दूसरे साल से आपको देने पड़ेंगे चार सौ इकतीस रुपये पर ईयर। ये पर ईयर का है तो उस हिसाब से सोचिएगा। डीमेट अकाउंट कोई पैसा नहीं देना है। इक्विटी और डेरिवेटिव्स आप इसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। डिलीवरी में लगेगा आपको ब्रोकरेज अलग से पॉइंट वन परसेंट, इसमें फ्री नहीं है।
और इंट्राडे में आपको सत्रह रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से देने पड़ेंगे। अगर आप शुरुआत में कोई पैसा नहीं देते हैं और दूसरे साल से चार सौ इकतीस देते हैं तो ये ब्रोकरेज। और वहीं पे आप अगर सोलह सौ इक्यावन, one six five one one, सोलह सौ इक्यावन रुपये देते हैं साल के, तो उस केस में आपको डीमैट अकाउंट फ्री में मिलेगा। इक्विटी डिलीवरी अगर आप करते हैं तो एक रुपया प्रति ऑर्डर और इंट्राडे आपको नौ रुपये प्रति ऑर्डर के हिसाब से पैसे देने पड़ेंगे। अगर आप ईयरली प्रोफेशनल पैक में जाते हैं, ईयरली लेते हैं बाईस सौ चालीस रुपये का प्लान, इसमें आप मार्जिन अगेंस्ट फाइनेंसिंग भी कर सकते हैं, इक्विटी डेरिवेटिव भी करेंगे और डीमैट अकाउंट फ्री मिलेगा। इक्विटी डिलीवरी और इंट्राडे आपको दोनों, चाहे डिलीवरी करें या इंट्राडे, पॉइंट नाइन नाइन मतलब एक रुपया प्रति ऑर्डर, और फ्यूचर ऑप्शंस में पाँच रुपये प्रति ऑर्डर, और अगर आपको इंटरेस्ट उठाना है, मार्जिन उठाना है तो point zero five percent per day के हिसाब से आपको देना पड़ेगा। तो उस हिसाब से सोच के चलिए कि यहाँ पे फ्री एज सच नहीं हुआ, ब्रोकरेज कम कर दी है, लेकिन आप एक रुपया दे रहे हैं इंट्राडे में। अगर आप इनका प्रोफेशनल पैक उठाते हैं तो कुछ खास नहीं है, वो फ्री ही है। तीसरा नाम जो इस लिस्ट में आता है वो है विजडम कैपिटल का। विजडम कैपिटल आपको तीन प्लान देता है, फ्रीडम, प्रो और अल्टीमेट प्लान। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें आपको तीनों प्लान में life time nine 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 rupees, नौ सौ निन्यानवे रुपये देने हैं। अब इसमें डिफरेंस क्या होगा, डिफरेंस आएगा आपकी चॉइस के ऊपर कि किस तरह की ट्रेडिंग करते हैं। पैसों के ऊपर कोई डिफरेंस नहीं है। हज़ार रुपये आपने लाइफ टाइम एक बार दिया, one time cost, yearly cost नहीं है, ध्यान रखिएगा। अगर आप फ्रीडम प्लान लेते हैं तो आपको ब्रोकरेज नहीं देना, आपको मार्जिन जो मिलेगा ना कैश में इंट्राडे में, वो मिलेगा सिर्फ पाँच गुना, जो कि कुछ खास नहीं है। और कॉल एंड ट्रेड बीस रुपये देना पड़ेगा। अकाउंट ओपनिंग जी हाँ फ्री रहेगी। इसमें ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स में सिर्फ आपको मिलेगा एन एस ई नाउ. उसके अलावा अगर आप प्रो प्लान में मूव करते हैं, यहाँ पे ब्रोकरेज देनी पड़ेगी नौ रुपये प्रति ट्रेड के हिसाब से। अगर इंट्राडे डिलीवरी करते हैं तो point zero one percent, future options में नौ रुपये। इसमें मार्जिन ज़्यादा उठा सकते हैं आप, बीस गुना मार्जिन ले सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स आपको अलग से मिलेंगे। और तीसरा प्लान है अल्टीमेट प्लान, ब्रोकरेज बढ़ती जाएगी, अब ध्यान रखिएगा। इंट्राडे डिलीवरी में पॉइंट जीरो टू परसेंट और यहाँ पे ब्रोकरेज आपको ऑप्शंस में देने हैं पंद्रह रुपये प्रति लॉट के हिसाब से, लेकिन यहाँ पे मार्जिन जो आप उठाएंगे वो बीस गुना उठाएंगे एम आई एस में और चार गुना नॉर्मल ऑर्डर मतलब डिलीवरी में उठा सकते हैं चार गुना। तो आपकी मार्जिन के रिक्वायरमेंट के ऊपर है, लेकिन सेबी का जैसे आपने देखा होगा हमारे वीडियोस में, सेबी का चल रहा है कि मार्जिन हटाना है और विजडम कैपिटल ही ट्राई कर रहा है कि ऐसा ना हो, तो एक तरीके से इनका डायरेक्ट नुकसान है उस केस में अगर मार्जिन के लेवल पे चेंजेस आते हैं, क्योंकि इनका सारा जो प्राइसिंग है, मॉडल है बिजनेस का, वो मार्जिन के ऊपर टिका हुआ है। तो ये हो गया तीसरा। अभी तक देखिए आप कहीं कहीं पे आपको फ्री मिल रहा है, कहीं कहीं पे आप कुछ पैसा देके डिपेंडिंग ऑन द प्लान थोड़ा बहुत ब्रोकरेज कम करवा रहे हैं। अब आता है चौथा प्लान, वो है धनी स्टॉक्स। धनी स्टॉक्स इंडिया बुल्स का एक स्टॉक ब्रोकर, ब्रोकर है और ये आपको देता है पाँच सौ रुपया प्रति महीने में अनलिमिटेड ट्रेड्स, चाहे आप करें इक्विटी में, फ्यूचर ऑप्शंस में या करेंसी में, इसमें इंट्राडे डिलीवरी में पैसा देना ही नहीं है, ब्रोकरेज देना ही नहीं है। One time account opening cost आपको देना पड़ेगा पाँच सौ रुपये, वो अलग से है, और एएमसी इसके केस में साढ़े चार सौ रुपये आपको देने पड़ेंगे। ये जब आप खर्चा कर देंगे अकाउंट लेवल पे, उसके बाद महीने के पाँच सौ देना है और जितना मर्जी ट्रेड कीजिए, उसके बाद ब्रोकरेज का कोई लेना देना ही नहीं है। पर ब्रोकरेज कम नहीं हो रही है, ब्रोकरेज ख़त्म हो रही है धनी स्टॉक्स के साथ। यह है चौथा ब्रोकर। उसके बाद आता है ट्रेड प्लस। अब देखिए ट्रेड प्लस कुछ जैसे आपको शुरुआत में बताया, कुछ नए नाम होंगे, कुछ पुराने नाम होंगे, कुछ बड़े होंगे, कुछ छोटे होंगे। अब ट्रेड प्लस क्या कर रहा है? ट्रेड प्लस देखिए आपको अलग अलग brokerage charges, brokerage plans rather देगा। इक्विटी में अगर आप ट्रेडिंग करते हैं, फ्यूचर्स में अलग अलग लेवल पे इनकी सेग्रीगेशन है, तो सात सौ निन्यानवे रुपये मतलब आठ सौ रुपया पर महीना देना है, डिलीवरी ब्रोकरेज फ्री है, इंट्राडे नहीं देना है, और उसके हिसाब से फ्यूचर एंड ऑप्शंस में भी आपको सात सौ निन्यानवे दे देंगे तो फ्री हो जाएगा। और अगर आप ऑप्शंस में करते हैं तो अगर आपको इक्विटी ऑप्शंस में करना है तो उसके लिए अलग से आपको निन्यानवे रुपये प्रति महीने के हिसाब से देने पड़ेंगे, तो वो आपको ध्यान रखना है। अ, इनका थोड़ा सा प्लान थोड़ा सा मुझे अनस्ट्रक्चर्ड लगा, थोड़ा सा वेग लगा है कि ये चाहते क्या हैं करना, किस चीज़ पे फ्री करना चाह रहे हैं। तो फ्लैट ज़ीरो ब्रोकरेज स्कीम तो इनकी यही कहती है। इनका दूसरा प्लान भी है जिसमें सब्सक्रिप्शन नहीं है, जो नौ रुपया प्रति ट्रेड के हिसाब से चलता रहेगा, लेकिन अगर आपको फ्री करवाना है तो सात सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ, ध्यान रखिएगा आठ सौ रुपये पर मंथ है ये एक तरीके से। अकाउंट ओपनिंग इनकी दो सौ रुपये रहेगी, एएमसी भी इनकी अलग से है। हालांकि एएमसी का इनका थोड़ा अलग तरीका है। एएमसी ये एनुअली लेते हैं दो सौ रुपये, पहला साल फ्री है, दूसरे साल से दो सौ रुपये। पाँच साल का एएमसी इकट्ठा देना है तो पाँच सौ रुपये दे दीजिए, दस साल का एएमसी इकट्ठा देना है तो नौ सौ रुपये दे दीजिए। तो एक ये भी प्रोविज़न है। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उसके लिए थोड़ा बहुत फ़ायदा है, जो इंट्राडे लेवल का ट्रेडर है उसके लिए भी फ़ायदा है। अगला जो ब्रोकर इस लिस्ट में आता है वो है प्रो स्टॉक्स। अभी पुराना नाम है लेकिन ये ब्रोकर बड़ा हो ही नहीं पाया, छोटा साइज़ रहा है ब्रोकर का। फॉर सम रीज़न इन्होंने ज़्यादा एक्टिव क्लाइंट बेस उठाया नहीं है। तो इनके पास दो प्लान है, monthly और ईयरली लेवल पे। monthly प्लान है आठ सौ निन्यानवे रुपये रुपये। इसमें आप अनलिमिटेड इक्विटी में डेरिवेटिव ट्रेडिंग कर सकते हैं, इंट्राडे कर सकते हैं। और अगर आपको करेंसी ट्रेडिंग करना है तो चार सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ के हिसाब से दीजिए और इसमें अनलिमिटेड ट्रेडिंग कीजिए। यही अगर आपको साल का करना है तो आठ सौ निन्यानवे रुपये अगर आप एक महीने का दे रहे थे तो आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे देंगे तो पूरे साल का आप ले सकते हैं इक्विटी के लिए। तो इक्विटी में आपका आठ सौ, आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये दिया आपने और आपका काम ख़त्म पूरे साल का। और करेंसी में अनलिमिटेड ट्रेडिंग करना है तो चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे दीजिए और आपका वो प्लान भी ख़त्म। तो एक तरीके से यहाँ पे ट्रू सेंस में अनलिमिटेड ट्रेडिंग मिल रहा है, लेकिन प्रो स्टॉक्स अगेन आपको बताया थोड़ा छोटा ब्रोकर है तो ज़्यादा यहाँ पे आपको फ़ायदा दे नहीं पाएगा उस मामले में।
लास्ट ब्रोकर इस लिस्ट में आता है जो है ईजी वेल्थ के नाम से। अब ईजी वेल्थ क्या कर रहा है जी? ईजी वेल्थ आपको देता है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये आप दीजिए पूरे साल का, और सारे सेगमेंट में आप फ्री ट्रेडिंग कीजिए। अनलिमिटेड ट्रेडिंग है पूरे साल में, कोई पैसा नहीं देना है आपको। Call call and call to trade, मतलब आप कॉल एंड ट्रेड करते हैं ना, वो भी फ्री मिल जाएगा इसमें। और आ, कोई हिडन चार्जेस इनके हिसाब से नहीं है, वैसे होते हैं। और इक्विटी कैश में आपको दस गुना मिलेगा मार्जिन, चार गुना मिलेगा कैश में डिलीवरी में, और फ्यूचर एंड ऑप्शंस में करते हैं तो दो गुना मिल जाएगा। तो ईजी वेल्थ अगेन छोटा नाम है, तो इट डिपेंड्स आपको ब्रांड मैटर करता है या वैल्यू। आप ट्राई करके देख सकते हैं, लेकिन आठ हज़ार रुपये इकट्ठा देना थोड़ा डिफिकल्ट लगता है। आप सिर्फ करेंसी और कमोडिटी में करते हैं तो आपको हज़ार रुपये देना है पूरे साल का, और इन दो सेगमेंट में आप ट्रेडिंग कर सकते हो। इक्विटी के लिए देना है तो साल का आपको देना पड़ेगा सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो दोस्तों ये थे कुछ ब्रोकर जो हम आपको बताना चाहते थे विद द स्पेसिफिक डिटेल्स। थोड़ा बहुत बैकग्राउंड देने की कोशिश की है ताकि आपको डिसीजन लेने में आसानी हो सके। अगर आप कुछ मदद चाहते हैं हमसे और, तो नीचे कमेंट्स में डाल सकते हैं and will certainly get in touch with you. Broker selection में मदद चाहिए तो सर्टेन लेवल पे आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। होपफुली आपको थोड़ी मदद हुई हो अपने स्टॉक ब्रोकर को सिलेक्ट करने में। अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, bye bye.